दो हज़ार दस का सवाल है अगला। क्वेश्चन से the beam of cathode rays is subjected to crossed electric field and magnetic field. The fields are adjusted such that the beam is not deflected. Okay. Uh, सवाल है specific charge of the cathode ray is given by, चार ऑप्शन अपने को दिए हुए, where V is the potential difference between cathode and anode. Now यहाँ पे हमें पूछा है स्पेसिफिक चार्ज। स्पेसिफिक चार्ज का मतलब होता है चार्ज डिवाइडेड बाय मास, उस चीज़ को हम स्पेसिफिक चार्ज कहते हैं। उसकी यहाँ पे अपने को वैल्यू बतानी है। नाउ यहाँ पे अगेन फिर दो चैप्टर के कॉन्सेप्ट हैं। पहला है आपका जिसको हम वेलोसिटी सेलेक्टर के नाम से पढ़ते हैं एमईसी के चैप्टर में, वो दूसरा अपना ऑफकोर्स डुअल नेचर का तो है ही। तो जब हम इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड अगर परपेंडिकुलर अप्लाई कर रहे हैं और चार्ज आपका डिफ्लेक्ट नहीं हुआ तो उसका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और आपका मैग्नेटिक फोर्स बराबर होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि हम कहते हैं यहाँ पे आपका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो आपके मैग्नेटिक फोर्स के बराबर होएगा, विच इम्प्लाइज आपका क्यू ई जो चार्ज, क्यू ई जो फोर्स है that will be equal to Q V cross B इसके बराबर होएगा, विच इम्प्लाइज हम इसको कह सकते हैं कि E will be equal to आपकी electric field will be equal to V B, या फिर एक काम करते हैं इसको ऐसा लिख लेते हैं, V will be equal to E by B. ये आपकी पहली इक्वेशन हो गई। तो ये वेलोसिटी आपकी होनी चाहिए कि ई बाय बी का रेशो हो। नाउ सेकंड केस यहाँ पे हम जो हमें इस्तेमाल करना है वो ये है कि अगर आपने एक पोटेंशियल डिफरेंस आपके इलेक्ट्रॉन पे एनोड और कैथोड के बीच में लगाया हुआ है तो उसकी जो आपकी एनर्जी होएगी, सो यहाँ पे हम लिखेंगे उसकी kinetic energy will be equal to Q V. Kinetic energy को लिखेंगे half M V square will be equal to उसका क्यू वी, और इसका मतलब है अगर इसको हम लिखें क्यू बाय एम जो हमें रेशो निकालना है तो इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर रहे हैं, क्यू बाय एम लिखें तो वो आ जाएगा V square divided by two V. अब ये वी वेलोसिटी है, नीचे कैपिटल वी आपका पोटेंशियल डिफरेंस है, भगवान के लिए ना काट मत देना, ठीक है। सो वी और वी आपके दो अलग अलग चीज़ें हो जाएंगी। ना यहाँ इस वी की वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं तो आपका क्यू बाय एम जो है उसकी वैल्यू हो जाएगी वी स्क्वायर, यानी कि हो गया E square divided by two V B square. ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number D E square divided by two capital V B square would be the right answer.